तो दोस्तों जैसा कि आप कहते हैं कि सर किसी न किसी Loan एप्लीकेशन से आप भी Loan को अप्लाई करो, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं अपने वीडियो के अंदर और अपने इस चैनल के अंदर लाइव Loan का प्रोसेस करता रहता हूं। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर मैं मंथली पे मंथली पे जो तीस दिन होते हैं और तीसों दिन अगर मैं लाइव Loan अप्लाई करूंगा तो मेरे CIBIL पे ना जाने कितनी इंक्वायरी जाएगी और जब वो इंक्वायरी जाएगी तो मेरा CIBIL ख़राब होगा, CIBIL ख़राब होगा तो कहीं से भी Loan नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों आज का जो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने FaithLoan एप्लीकेशन से Loan लिया हुआ है, ठीक है, और कितना Loan मुझे मिला है, कितने दिनों के लिए मिला है, कितना चार्ज लगने वाला है, सारी जानकारी मैं अपने इस वीडियो में बताने वाला हूँ। FaithLoan एप्लीकेशन की पूरी डिटेल आपको मैं शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। रिक्वेस्ट Loan पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर ओके कर देंगे। तो देखो यार मेरे भाई, यहाँ पर मैंने अपने डॉक्यूमेंट सबमिट किए, लेकिन सिर्फ मैंने यहाँ पर बैंक अकाउंट अभी सबमिट नहीं किया है। आप यहाँ पर देख लो, बैंक अकाउंट मैंने नहीं डाला है, बैंक अकाउंट का ऑप्शन मैंने ब्लिंक छोड़ा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मेरे भाई, ये जैसे ही मैंने यहाँ पर Loan के लिए अप्लाई किया, डॉक्यूमेंट सबमिट किए, तीन हज़ार रुपये का यहाँ पर Loan अप्रूव हो गया। मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर पैंतालीस से पचास साल का भी बंदा Loan ले सकता है, इंस्टेंटली Loan मिल जाता है। अब यहाँ पर देखो कितना बैंक में आएगा, देखो यहाँ पर लिखा क्या है, आप यहाँ पर देख लो, फर्स्ट रीपेमेंट अमाउंट तीन हज़ार इक्कीस रुपये, मतलब आपको तीन हज़ार इक्कीस रुपये रीपेमेंट करना है, ठीक है, उन्नीस नवंबर दो हज़ार बाईस को, मतलब सात दिन का टाइम दे रहे हैं। आज कितना तारीख है, आज है तेरह तारीख, छः दिन में ही आपको रीपेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड। और टोटली रीपेमेंट आपको कितना करना है, तीन हज़ार इक्कीस रुपये। आपकी प्रिंसिपल अमाउंट तीन हज़ार रुपये, इसकी जो हेडिंग फीस है, मतलब जो सभी चार्जेस वगैरह वगैरह है, वो बारह सौ रुपये है। और इनटू अकाउंट मतलब आपके बैंक में आएंगे अठारह सौ रुपये। तो मेरे भाई आपके बैंक में अठारह सौ रुपये क्रेडिट करके सात दिन में तीन हज़ार इक्कीस रुपये आपको पे करने पड़ेंगे, अगर आप FaithLoan एप्लीकेशन से Loan लेते हो तो। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर बैंक अकाउंट डालना है, यहाँ पर आपको दो तीन कॉन्टैक्ट नंबर डालने हैं और यहाँ पर अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद ये Loan आपके बैंक में डिसबर्स हो जाएगी। लेकिन मैं एक बात आपको क्लियर बता दूं दोस्तों, अगर आप नए यूजर्स हो तो आप बिल्कुल भी मत Loan लो, ठीक है। और अगर आप एक्सपर्ट हो, अगर आप सोचते हैं कि भैया रीपेमेंट मैं कर दूंगा, ठीक है, आपके आपकी जो नियम है या फिर आपको ज़रूरत है Loan की और आपके लिए ये Loan सर्टिफाइड है, अच्छा Loan लग रहा है, तो आप ले सकते हो।
बस डिपेंड आपके ऊपर है, सोच आपके ऊपर है, आपको जो करना हो करो भाई। Loan लेना हो लो, नहीं लेना हो मत लो, लेकिन भाई रिस्क बहुत ज़्यादा है। सात दिन का एप्लीकेशन है, Loan दे रहा है अठारह सौ रुपये, मतलब तीन हज़ार Loan है, अठारह सौ बैंक में आएंगे, बारह सौ रुपये यहाँ पर सर्विस फीस है, तीन तीन हज़ार इक्कीस रुपये पे करना पड़ेगा सेवन डे का। सेवन डे का यहाँ पर टाइम मिलेगा, ठीक। तो मैं यहाँ पर फोर्स नहीं कर रहा हूँ, इसका एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ आपको वर्किंग एप्लीकेशन बता रहा हूँ कि FaithLoan application loan provide कर रही है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट यहाँ पर लगने लग रहे हैं और बहुत ही रिक्सी कंपनी है। अगर रीपेमेंट नहीं कर पाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना भी करना पड़ सकता है, ठीक है। और ये नॉन RBI Registered भी है, आगे अब आपकी मर्जी। तो मैंने यहाँ पर अपनी Loan डिटेल शेयर कर शेयर कर दी है। हालांकि मैंने ये बैंक में नहीं ली है क्योंकि मुझे नीड है नहीं और मैं लूँगा भी नहीं सात दिन की एप्लीकेशन से Loan, ठीक है। सिर्फ वर्किंग एप्लीकेशन के बारे में मैंने आपको बताया है, ठीक है भाई। जो एक्सपर्ट है वो ले सकते हैं। तो मिलेंगे गाइज एक और नए वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।